नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। बात करें रजौरी के डांगरी के टेरर अटैक की, जिसमें छह लोगों की जानें गई और लगभग पंद्रह लोग घायल हुए। पर सबसे बड़ा सवाल ये उठा उठ जा रहा था कि आखिर कमी और चूक कहाँ हुई। अगर रात को आतंकी हमला होता है जिसमें चार लोगों की जानें जाती है, अन्य घायल होते हैं और सेम स्पॉट पर सुबह उसी डोंगरी पर जहां पहले हमला होता है एक आईईडी ब्लास्ट होती है जिसमें दो मासूम बच्चों की जान जाती, अन्य घायल होते हैं। एक बड़ा सवाल है कि आखिर कमियां कहाँ हैं। और उससे भी बड़ी बात कि जम्मू ने चुप्पी क्यों साधी। जब मीडिया ने लगातार इसकी आवाज़ उठाई, आम जनता ने आवाज़ उठाई, तो कई सारे संगठन भी सामने आए, जिसमें अगर बात करें ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की तरफ से, चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से, जम्मू ये वेयर वेयर हाउस फेडरेशन की तरफ से, और उसी के तरफ अब बात करें अगर कई सारे सियासी पार्टियों ने भी सामने आवाज़ उठाई। पर लगातार अब कटाक्ष ये हो रहा है कि बार बार ये कहा जाता था आतंकवाद को ख़त्म किया जाएगा, जड़ से ख़त्म किया जाएगा, पर लगातार जिस तरह से किलिंग हो रही है वो भी I card देकर, आखिर कहां पर कमियां रह गई हैं, इसी विषय में बात करने हमारे साथ जुड़ चुके हैं फॉर्मर एमएलए और साथ ही साथ डिप्टी स्पोक्स पर्सन एनसी के Gagan Bhagat जी। इन्होंने भी सवाल उठाया, पर जानेंगे इनसे। गगन जी, क्या कहेंगे जो आतंकी हमला हुआ है, और एक सवाल आपसे भी करेंगे, आप लोगों की तरफ से कोई भी वहाँ पर बयानबाजी नहीं आई या वहाँ पर आप दिखे नहीं हमें, ये भी एक बड़ा सवाल रहेगा।
देखिए जी, सियासत लाशों पे केवल एक ही पार्टी करती है, आपदा में अवसर से एक ही पार्टी ढूंढती है। और जहाँ तक रही जाने की, हमारे जितने भी वहाँ के जो स्थानीय कार्यकर्ता थे वहाँ उपस्थित थे, परिवार के साथ खड़े थे और बिल्कुल जो भी उनकी अंतिम क्रिया क्रियाक्रम थे, शव यात्रा से लेके उन्होंने पूरा पार्टिसिपेट किया। अभी भी बैठे हुए हैं, पूरे परिवार के साथ बैठे हुए हैं। जम्मू से जब हमारे प्रोविंशियल प्रेसिडेंट सीनियर नेता वहाँ जाने लगे तो इनको आगे सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं मिला। इनको कहा गया एलजी साहब गए हुए हैं आगे, कुछ नेता आगे गए हुए हैं, तो वहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर एक दिक्कत है, खतरा है कि ऐसा क्योंकि आतंकवादी जो है काबू में नहीं आए हैं, कुछ बड़ा हादसा हो सकता है, ये कहकर हम लोगों को रोका गया।
जी।
तो केवल मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि भाजपा को केवल निकलने दिया जा रहा है, भाजपा के लिए कोई कोरोना बैन नहीं है, भाजपा के लिए हर चीज़ अलाउड है। भाजपा तो एलजी साहब के साथ खड़े होकर, उसका जो प्रदेश अध्यक्ष है वहाँ खड़े होकर एड्रेस कर रहा है लेकिन असल में बात की जाए तो ये सारा जो भी मसला है, चाहे रजौरी किलिंग्स हैं, पहले मैं रजौरी किलिंग्स के ऊपर आऊँगा।
जी।
कुछ दिनों पहले दो आर्मी के पोर्टर मारे जाते हैं पोर्टर मारे जाते हैं, पहले कहा जाता है शायद आर्मी की कोई गलती से मारे गए वो, फिर एक स्टेटमेंट आता है कि नहीं, उनको शायद it's act of terror, किसी आतंकवादी ने मारा है।
जी।
जब वो आतंकवादी ने मारा है तो क्या ये वही आतंकवादी हैं जिन्होंने आके डांगरी में किलिंग्स की हैं?
बिल्कुल।
क्यों उस टाइम सर्च ऑपरेशन नहीं चलाया गया, केसों क्यों नहीं चलाया गया वहाँ पर, क्यों वहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस थे जिन्होंने बिल्कुल उनको बहुत लाइटली लिया गया।
लिया गया, बिल्कुल।
पहले टारगेटेड किलिंग जो थी कश्मीर तक सीमित थी, अब टारगेट किलिंग जो है उन डिस्ट्रिक्ट्स में आ गई है जो हम लोगों ने, हमारी सरकारों ने टेररिज्म फ्री कर दिया हुआ था। अब ऐसी जगहों पे जम्मू जैसे इलाकों में आतंकवादी पकड़े जा रहे हैं, जम्मू जैसे इलाकों में आतंकवादी हमले हो रहे हैं, प्रॉपर जम्मू डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पर आतंकवादी पकड़े जा रहे हैं। इतनी दूर से आतंकवादी लेके आ जाते हैं। साढ़े तीनों का साढ़े तीन सौ किलो का जो आरडीएक्स है वो पुलवामा पहुँच जाता है। तो कहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस हैं? इसमें तो हमें लगता है कि शायद कहीं ना कहीं जो नीचे ऑफिशियल्स होते हैं ये तो काम करते हैं अपना, लेकिन जो ऊपर इनका कमांडर बैठा हुआ है वो शायद उसकी प्लानिंग उनका जो है बिल्कुल।
इंटेलिजेंस एजेंसी पर भी बहुत सवाल उठ रहे हैं।
अब देखिए ना, वहाँ पर एक जैसे उन्होंने कहा कि आतंकवादी पहाड़ से उतरे, उन्होंने एक फैमिली को मारा, फिर 100 मीटर नीचे उतरे, दो लोगों को मारा, 250 मीटर नीचे उतरे, फिर एक को मारा, उसके बाद वो चले गए, गायब हो गए, फॉरेस्ट में गायब हो गए।
जी।
उसके बाद वहाँ पूरा अमला, जो सिक्योरिटी एजेंसीज का पूरा अमला वहाँ जाता है, स्निफर डॉग्स जाते हैं, पूरी अपने साजो सामान के साथ जाते हैं, उसको पूरा सैनिटाइज किया जाता है। और अगले दिन सुबह क्या होता है, छोटे छोटे मासूम बच्चे जब जाते हैं घर पे, आईडी ब्लास्ट हो जाता है। उसकी जवाबदेही किसकी है? क्यों उन लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं की जा रही? क्यों उन लोगों के ऊपर 302 सेक्शन के तहत एफआईआर मुकदमा दर्ज किया नहीं जा रहा?
जी, क्योंकि जब एरिया कॉर्डन ऑफ कर दिया जाता है, फिर उसके बाद अगर इस तरह की आईडी ब्लास्ट होना एक खुद में ही सवाल ही है।
एक स्टेटमेंट क्यों नहीं आ रहा है जो डीजीपी साहब की तरफ से, जो होम मिनिस्टर के ऑफिस से कि स्टेटमेंट क्यों नहीं आ रहा है कि ये कोई आईडी डिफ्यूज़ नहीं कर पाए हैं, तो कौन सा ऑफिशियल जो है रिस्पॉन्सिबल था? जो चार लोग मारे गए वो तो आतंकवादियों ने मारे, लेकिन ये दो लोग मारे हैं ये हमारे लोगों के निकम्मेपन की वजह से हुए हैं।
जी।
दूसरा, जो पहले जो पोर्टर थे उनको ये कह रहे हैं आतंकवादियों ने मारा है, ठीक है आतंकवादियों ने मारा है, उनको पर फैमिली जो है पाँच लाख रुपए दे रहे हैं ये लोग।
<coughs> सॉरी।
अभी जो डांगरी में किलिंग्स हुई हैं पर फैमिली टेन लाख रुपए दे रहे हैं, ये ऐसा भेदभाव क्या है? क्या यहाँ पर भी
पर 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 एक चीज़ और भी है ना, हम आपसे जानना चाहेंगे, क्या वो कंपनसेशन क्या उनके परिवार के सदस्यों को वापस ला पाएगी?
बिल्कुल नहीं ला पाएगा कंपनसेशन तो बिल्कुल नहीं ला पाएगा। जो उनके सपने थे, जो मासूम थे, छोटे छोटे बच्चे थे, उनका परिवार तबाह हो गया। अब जो परिवार में जो बचे हैं उनके जीवन के बारे में सोचो।
आपने कहा ना जो पोर्टर जिनकी हत्या हुई उनको पाँच पाँच लाख रुपए का मुआवजा दिया गया और जो टेरर अटैक ढांगरी का है वहाँ पे दस दस लाख रुपया दिया गया। किस तरह से लेते हैं, यानी क्या कह रहे हैं आप, यहाँ पे भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ है?
बिल्कुल डिस्क्रिमिनेशन है। उन फैमिलीज़ को इन्होंने पाँच पाँच लाख रुपए दिया, जो अभी डांगरी किलिंग्स इन्होंने दस दस लाख रुपया। मैं खुद आपके माध्यम से सरकार से जानना चाहता हूँ, एलजी सरकार जानना चाहता हूँ कि कारण क्या है। उनको भी आतंकवादियों ने मारा, ये मैं नहीं कह रहा, आप लोग कह रहे हैं, इनको भी आतंकवादियों ने मारा, ये आपकी एजेंसियां कह रही हैं, तो उनको पाँच लाख क्यों, इनको दस लाख क्यों, या इनको दस लाख क्यों, उनको पाँच लाख क्यों? ऐसा भेदभाव क्यों है? उनको गोली कम लगी है क्या, वो मरे नहीं है, कोई हैंडीकैप हुए हैं या इंजर्ड हुए हैं?
वही परिवार के ब्रेड अर्नर थे।
ये बिल्कुल, और वो ऐसे गरीब परिवार से आते हैं और हमारी संवेदना सबके साथ है। यहाँ पर मैं कोई किसी कम्युनिटी को लेकर कोई बात नहीं करूँगा, लेकिन इतनी बात करूँगा कि लेकिन वो लोग गरीब परिवार हैं, भेदभाव जो कारण है ये एलजी साहब खुद बता पाएंगे क्यों, और कौन से ऐसे ऑफिशियल्स जो हैं जो एलजी साहब को मिसगाइड करते हैं कि इनको पाँच लाख दो, इनको दस लाख रुपए दो, या तो शायद उनके वोटर नहीं थे, वो बीजेपी के वोटर नहीं थे इसलिए पाँच लाख दे रहे हैं। बीजेपी को तो आपदा में अवसर दिखता है ना, लाशों पर राजनीति इनको करनी है ना, बाकी किसी को करनी नहीं है,
पर क्यों रोका गया रमन भल्ला जी और उनके साथियों को, और क्यों आप लोगों को, आपके नेताओं को रोका गया?
क्योंकि सारा क्रेडिट
यानी जब वहाँ संवेदना राजनीति से उठकर हर एक का अधिकार है उन परिवारों के साथ संवेदना रखना, हमदर्दी रखना, तो हर एक का अधिकार भी है, लोकतंत्र देश में रहते हैं कि उनके साथ परिवार को ये ना लगे कि हम अकेले हैं, सारा समाज हमारे साथ है, तो फिर क्यों रोका जाता है?
देखिए, सारी जो उनकी कोशिश होती है कि कोई भी राजनीतिक जो पार्टी है भाजपा के आगे ना निकल जाए, कोई उस परिवार को मिल ना जाए, जाकर संवेदना प्रकट ना करे, उनके साथ ना खड़े हो जाए। मतलब हर चीज़ में भाजपा जो है अपने आप को आगे जाना चाहती है और इसमें सरकारी व्यवस्था जो है पूरा साथ दे रही है। जो जितने भी डीसी साहब से ऊपर अफसरशाही जितनी भी ब्यूरोक्रेसी जितनी भी है वो पूरे साथ दे रही है। और एलजी साहब के साथ उस दिन भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष का खड़ा होना, मतलब एलजी साहब एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के ऊपर है, किसी राजनीतिक पोस्ट के ऊपर नहीं है। तो वहाँ पर एक राजनीतिक व्यक्ति के साथ खड़े होकर केवल उनके बोलने का मौका देना, तो मुझे लगता है कि ये ठीक नहीं है और ये अच्छी चीज़ नहीं है डेमोक्रेसी में।
जी।
और खैर डेमोक्रेसी तो जम्मू कश्मीर में है ही नहीं और लोकतंत्र तो यहाँ कब का तबाह कर दिया उन्होंने।
जी।
तो यहाँ पर कुछ बातों में सवाल तो उठाना ही है और हमारी एक मांग भी है।
जी जी
अब ऐसा क्या जम्मू कश्मीर में हो गया थ्री सेवेंटी एब्रोगेशन के बाद? डर का माहौल ज़्यादा बढ़ गया, टेररिज्म ज़्यादा बढ़ गया, टारगेटेड किलिंग ज़्यादा बढ़ गई, रिजर्व कैटेगरी एम्प्लॉइज़ जो है वो सड़कों पे बैठे हुए हैं, चार महीने से बैठे हुए हैं, उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, चार महीने की सैलरी नहीं दे रहे उनको आप। जो माइग्रेंट एम्प्लॉइज़ हैं वो बैठे हुए हैं चार महीने से, उनको आप सुन नहीं रहे हो। ये आपके अपने लोग हैं।
बिल्कुल।
और एलजी साहब जो बाहर यूपी से आते हैं, शायद उनके बच्चे नहीं हैं। कल रहबरे खेल के बच्चों के साथ कैसा हुआ, महिलाओं से किस बदतमीजी से पेश आया गया, लाठियों से मारा गया।
जी।
क्या ये हमारा जम्मू कश्मीर था? ये जम्मू कश्मीर बनाना चाहती थी भाजपा, ये वो है, ये डोगरों के साथ ये हो रहा है, भेदभाव ये लोग कर रहे हैं। हर एक जो व्यवस्था जो है चरमरा गई है।
जी गगन जी एक सवाल ज़रूर करेंगे। रजनी बाला, शहीद रजनी बाला, वो कहती थी कि मेरी जान को खतरा है, उसके बाद भी उसकी सुनवाई नहीं हुई। अभी तक उनके जो परिवार को मुआवजा था वो तो छोड़िए, उनको उनका अधिकार भी नहीं दिया गया। सवाल यह है कि जब किसी की जान जाती है तब आप मुआवजे की घोषणा करते हैं, या यूँ कहेंगे कि सरकारी नौकरी दी जाएगी परिवार को, तो आपकी ड्यूटी ख़त्म। उसके बाद उसके परिवार के साथ क्या हो रहा है क्या नहीं, आपको रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ता। जिस तरह से वही अगर कहें वो रजौरी जो अभी टेरर अटैक हुआ, उनके विक्टिम जो परिवार है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में कल की हमने एक स्टोरी की है, वो कब वहाँ पर एडमिट थे। पर इवन के जब एलजी साहब एक एलजी की बात निकाली हुई मुख से, वो एक पत्थर पर लकीर होती, कहा गया कि इनसे पैसा नहीं लिया जाएगा कोई भी, उसके बावजूद भी उनको ट्रीटमेंट नहीं मिला, उनसे पैसे एक्सरे के लिए गए। जब मीडिया के माध्यम से खबर आई तो रात को डॉक्टर्स की टीम भी बाहर से पहुंच गई, जब तक कि उससे पहले उनके साथ कोई उनकी देख रेख नहीं हो रही। तो ये ऐसी चीज़ें क्यों, जब किसी की जान जाती तब आप कंडोलेंस के लिए पहुंच जाते हैं। आप सोचते हैं हमने कंपनसेशन दे दी पाँच लाख दस लाख, पूरी हमारी जिम्मेदारी खत्म, उसके बाद कोई जिम्मेदारी नहीं। क्या पाँच लाख से, क्या दस लाख से, इस कंपनसेशन से उस परिवार के सदस्य को हम वापस ला सकते हैं? तो इस पर, इन चीज़ों पर भी गौर करना ज़रूरी होगा। इनकी जिम्मेदारी सिर्फ कंपनसेशन देने तक नहीं है।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं रश्मि जी। भाजपा के पास एक रेडीमेड कुछ चीज़ें हैं, एक कड़ी निंदा, एक कंपनसेशन, हमने एलिमिनेट कर दिया, ये तीन चीज़ें होती हैं। बाकी क्या वजह रही कि जिसके कारण आतंकवादी अंदर आए, उन्होंने मारा और गायब हो गए, इन पे काम बिल्कुल नहीं हो रहा है। आज आम जम्मू कश्मीर की जनता जो है उसमें इतना खौफ का माहौल है कि घर से बाहर निकलने में डर रहे हैं वो लोग। वो लोग कह रहे हैं कि हम शायद जम्मू शिफ्ट हो जाते हैं क्योंकि रजौरी में खतरा है हमें, पुंछ में खतरा है हमें, डोडा में खतरा है हमें, भद्रवाह में खतरा है, रामबन में खतरा है, जितने भी ऐसी पहाड़ी डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पर पलायन शुरू हो सकता है। और अगर टारगेटेड किलिंग और होती हैं जो आतंकवादी भी फरार चल रहे हैं और पहले वाले भी आतंकवादी अगर वो नहीं है जिन्होंने पोर्टर को मारा है तो कुल मिला के चार से पाँच आतंकवादी हो सकते हैं और ये चार से पाँच आतंकवादी किसी बड़ी वारदात को अंजाम दे सकते हैं।
बिल्कुल। जी बिल्कुल गगन जी, वहीं पर हम तभी तो आपको ये बात करें कि all Jammu based reserve category और पीएम पैकेज के एम्प्लॉयज कह रहे हैं हम जान बचाएं या नौकरी बचाएं। लगातार आतंकी संगठन टीआरएफ की तरफ से उन्हें थ्रेट लेटर्स आ रहे हैं और डिपार्टमेंट की तरफ से, एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ फरमान आ रहे हैं और एलजी ने भी बयान दे दिया कि अगर नौकरी नहीं जाएंगे तो आपको घर बैठे सैलरी नहीं मिलेगी। तो क्या लगता है वो भी इंतजार कर रहे हैं कि उनके लिए भी कोई ऐसा हादसा हो तो हम कंडोलेंस करें और कंपनसेशन दें?
देखिए जी, रिजर्व कैटेगरी एम्प्लॉयज़ हैं, चाहे वो माइग्रेंट, दोनों हिंदू हैं और भाजपा चाहती है कि हिंदू जाए उग्रवादियों के हाथ पर शहीद हो जाए, क्योंकि जब हिंदू मरेगा तो भाजपा को वोट मिलेगा। लाशों पे राजनीति करते हैं ये लोग। और ऐसा क्यों होता है? ये कोई कोइंसिडेंस नहीं हो सकता। जब भी भाजपा की सरकार होती है हिंदुओं की हत्याएं हो जाती है, आतंकवाद बढ़ना शुरू हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्या वजह जो है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं? कांधार हाईजैक ले लो, चाहे छब्बीस ग्यारह का अटैक ले लो जाके, ये सारी की सारी जितने भी आतंकवादी, पठानकोट का हमला हो गया, जितने भी ऐसे आतंकवादी हमले हुए हैं, तो इसमें भाजपा ही केंद्र में बैठी हुई थी। ऐसा क्या है, कॉन्फिडेंस कौन सा है?
जी।
मतलब ये क्या चीज़ें ऐसी हैं जो भाजपा के आने से बढ़ती हैं, जो बाकी पार्टियां होती शांत होता है देश में।
जी।
तो ये तो आपको समझना पड़ेगा, ये आम लोगों को सोचना पड़ेगा ना, ये जो भाजपा के लोग हैं क्यों करवा रहे हैं?
जी।
ये माइग्रेंट्स को चाहते हैं, उनकी चौबीस का चुनाव पास में ये चाहते हैं माइग्रेंट्स और जो रिजर्व कैटेगरी एम्प्लॉई हैं ये कश्मीर में जाएं और टीआरएफ इनको गोली मार दे, और जब जो हिंदू मरेंगे इनको बाहर जगह फायदा होगा, इससे सत्ता में दोबारा आएंगे और सत्ता में आकर इन्होंने पूरे देश को जो बेचने का काम शुरू किया हुआ अपने दोस्तों को, अडानी अंबानी को, ये और देश बेच सकते
यानी करनी और कथनी में बड़ा अंतर है।
हजार करोड़ किलोमीटर का फर्क है। मतलब अंतर छोड़िए आप, अंतर की तो बात ही नहीं हो सकती, अंतर को लफ्ज़ ही नहीं है, बड़ा छोटा लफ्ज़ है अंतर तो। ये लोग, इनका एक पूरा एक तंत्र है। तंत्र क्या है? इमोशंस, लोगों को भड़काओ, हिंदू मुसलमान कराओ, मंदिर मस्जिद कराओ, भारत पाकिस्तान कराओ, वोट ले लो, जब सत्ता में आ जाओ तो सारा जो सरकार ने अभी तक है, जो सारी व्यवस्था है, जो सब कुछ है, रिसोर्सेज हैं, वो सब दोस्तों को भेज दो, अडानी को भेज दो, अंबानी को भेज दो, यही हो रहा है। दो ही दोस्त तो अमीर हुए हैं, बाकी आम हिंदुस्तानी गरीब ही हुआ है। महंगाई बढ़ी है, महंगाई पे ये लोग बात नहीं करेंगे, बेरोजगारी पे बात नहीं करेंगे ये लोग, इन्फ्लेशन पे बात नहीं करेंगे ये लोग।
जी बिल्कुल। गगन जी, एक और सवाल काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशन और अब सियासी पार्टियां भी कह रही हैं कि वीडीसीज को अगर मजबूत किया होता, उनसे अगर वेपन वापस नहीं लिए होते तो आज नज़ारा कुछ और होता। जो आतंकी इस परिवार को मारने आते, आज वही मौत की, उनको मौत के घाट उतारा होता। तो आपका इस बारे में क्या कहना है?
बिल्कुल, मैं कह रहा हूँ कि भाजपा को शासन करना नहीं आता, प्रशासन करना नहीं आता। ये केवल ऑपोजिशन में बहुत अच्छे हैं। बेस्ट ऑपोजिशन पार्टी अगर कोई रही है भारत में, वो भाजपा रही है। निकम्मी पार्टी जो शासन में रही है वो भाजपा रही है। ये लोग ऑपोजिशन में बहुत अच्छी है। तो मैं भाजपा आपके चैनल के माध्यम से लोगों को कहना चाहता हूँ, जम्मू के लोगों को कहना चाहता हूँ कि अगर भाजपा को आपने सही इस्तेमाल करना है, इसको अपोजिशन में बिठाइए, क्योंकि भाजपा अपोजिशन में बैठेगी ना तो व्यवस्था अच्छी रहेगी।
जी
इनको अपोजिशन करनी अच्छी है, शासन करना नहीं आता, शासन में निकम्मे हैं ये लोग।
जी चलिए जी चलिए, जाते जाते हम कहेंगे उन परिवारों के साथ जिन्होंने अपनों को खोया, उन परिवारों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे और कहाँ पर आप चाहते हैं किस तरह के प्रावधान होने चाहिए वहाँ पर राजौरी की अगर बात करें कि जो सक्रिय आतंकी है उन पर लगाम कसी जाए।
मुझे पता लगा शायद दो तीन बटालियन उन्होंने भेजी है, वहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस ने भेजी है। मैं सरकार से यही आग्रह करूँगा कि आम व्यक्ति के बीच जो डर बैठ गया वो डर को निकालिए। जो जो जिन परिवारों ने अपने खोए हैं उनकी भगवान उनकी आत्मा को शांति दे और हमारा एक एक कार्यकर्ता जो है उन परिवारों के साथ खड़ा है और बाकी भी जितने परिवार हैं वहाँ पहाड़ी हैं, गुज्जर हैं, बकरवाल हैं, जितने भी लोग हैं सबके साथ हमारे जो कार्यकर्ता हैं बिल्कुल साथ में खड़े हैं। हम तब नहीं घबराए थे जब आतंकवाद चरम के ऊपर था, हम तब नहीं घबराए थे जब हमारे विधायक मंत्री जो हैं वो शहीद हो रहे थे आतंकवादियों से।
बिल्कुल।
तो हम डरेंगे नहीं, नेशनल कॉन्फ्रेंस कभी नहीं डरेगी और डट के मुकाबला करेगी। हमें नहीं चाहिए कोई, हम नेशनल कॉन्फ्रेंस के एक कार्यकर्ता काफ़ी है इनके लिए।
जी धन्यवाद। ये थे हमारे साथ एनसी के deputy chief spokesperson Gagan Bhagat और फार्मर एमएलए। साफ तौर पर उन्होंने कहा कि भाजपा की भाजपा ही है जो लाशों पर राजनीति करती है और सबसे बड़ी बात है हर एक सियासी पार्टी, हर एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन आवाज़ उठा रही है कि अगर वीडीसीज को मजबूत किया होता, क्योंकि नाइन्टीज़ की अगर बात करते जब चरम सीमा पर था आतंक, तो किस तरह से वीडीसी ने उन्हें धूल चटाई थी। अगर वाकई उन्हें अब समय आ चुका है, क्योंकि जनता अपना सेल्फ डिफेंस करना चाहती है, अगर आप उन्हें मौका तो दीजिए। अगर आपसे कुछ नहीं होता, लगातार all Jammu based reserve category employees या पीएम पैकेज के एम्प्लॉइज यही कह रहे हैं कि हम जान बचाएं या नौकरी बचाएं। आपको किस तरह लगता है कि लगातार जो आतंकी हमले हो रहे हैं, आपने तो यही कहा था कि हमारी सरकार अगर आएगी तो बिल्कुल ज़ीरो परसेंट हमारी जो टॉलरेंस होगी आतंकियों के लिए, पर लगातार टारगेट किलिंग का सिलसिला जारी है, लगातार लोग सड़कों पर हैं। रहबरे खेल की बात करें, all all Jammu based reserve category की बात करें, पीएम पैकेज की बात करें, आशा वर्कर्स की बात करें, हमारे होम गार्ड्स की बात करें, और बात करें तो किस किस की बात करें, ये तो काम है सरकारों का, क्योंकि सरकारें बनती ही आम जनता के लिए और जनता के द्वारा बनाई जाती है। फिर फायदा किसको हो रहा है, फिर क्यों आखिर जनता सड़कों पर है, क्यों आखिर मासूमों की जानें जा रही हैं, आखिर जवाबदेही किसकी होगी। चलिए देखते हैं जो इन्होंने कहा गगन भगत जी ने कि भाजपा जो है विपक्ष में ही अच्छी रहती है, सत्ता इन्हें करनी नहीं आती। चलिए समय बड़ा बलवान है, देखते हैं कि जनता दम रखती है कि भाजपा को विपक्ष में लाने का, क्योंकि साफ तौर पर एनसी ने एक बहुत बड़ा निशाना साधा है भाजपा पर। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद।